हेलो माई डियर स्टूडेंट मैसल्फ गौरो मिस्रा वेलकम जीममेट टुटोरियल लास्ट लेक्चर में हमने जेमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन आफ रिजिटनल लंबर इन रियल लाइन पर पढ़ा था कुछ कोर्शन भी हमने सॉल किया था जिसमें हमने दो रिजिटनल के बीच में एक रिजिटनल लंबर और यन रिजिटनल लंबर फाइंड करने के मेठ़ड पर डिसकसन हो चुका है कोशन भी लगवा चुके हैं आई होब कि आप भी एक्ससाइज को सॉल करकर वेरिफाई कर लिए होंगे उस कोशनों को कंफर्म कर लिए होंगे उस सब्सक्राइब कर लें क्लास 9 के मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं क्लास 9 के मेरी सुरू से वीडियो देखने के बाद तब आप यहां आपर वीडियो देखें तब आपको ज्यादा क्लियर होगा ठीक है चलते हैं आगे बढ़ते हैं ठीके टर्मिनेटिंग रिकरिंग डे करें मतब टू को वन से डिवाइड करें तो कितना आएगा पॉइंट फाइफ पॉइंट फाइफ आएगा तो आप जानने हैं यह क्या हो गया डिवाइट करने पर क्या हो जाएगा एंड हो जाएगा तो ऐसे डेसिमल जो क्या करें हम डिवाइड करने पर डेसिमल क्या हो ज सेगा वन के बाद 339 वन अब देखिए यह जो वन आया फिर हम डेसिमल लगाएंगे 339 मतलब 0.3333 चलता रहेगा यह तो ऐसे डेसिमल जो क्या करने टर्मिनेट कर जाएं उनको क्या करते हैं जैसे 1 by 2, 1 by 4, 5 by 8 और भी कुछ आंसर है 13 by 5 and so on अब कुछ ऐसे डेसिमल होते हैं जो टर्मिनेट नहीं करते हैं रिपीट करते रहते हैं ऐसे डेसिमल को हम क्या बोलते हैं ऐसे डेसिमल को हम रिकरीम डेसिमल बोलते हैं बहुत एजी है कि बहीं ऐसे सभी फ्रेक्षिन पी बाई क्यू को हम क्या कर सकते हैं एक्सप्रेस कर सकते हैं डेसिमल फॉर्म में और जब उसको डेसिमल फॉर्म में हम express करेंगे तो ऐसे decimal जो क्या करें जो end हो जाएं terminate कर जाएं उनी को हम क्या करते हैं terminating और जो end ना करके repeat करते हैं उनको करते है recurring clear है चलिए अब कुछ important result है हमारे पास हम कैसे identify करेंगे देखते ही कि ऐसे दिये गए question को कम से कम solution अलग क्योंकि जो largest number होंको उनको divide करने में जैसे 20 है 20 को 7 में divide करने में काफी समय लगेगा फिर काफी समय मतलब देखते ही हम जल्दी जल्दी इसी 20 को open कर दें अगर factor में तो 2 2 5 मतलब इसको लिख सकते है 2 square 5 clear है याद रखिएगा 20 को हम लिख सकते है 2 square 5 तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है every fraction p by q terminate decimal only when prime factor of q are 2 and 5 मतलब जब भी prime factor q का क्या होगा 2 और 5 होगा जैसे 1 by 2 में आप देखिए 1 by 2 में हम लिख सकते है 2 into 5 के power 0 तो यह क्या है p और q q जो है prime factor है 2 और 5 का उस समय यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा terminating ऐसे ही और भी है जैसे 20 वाला भी हम आपको बताए 20 को हम क्या लिख सकते है 20 को लिख सकते है 2 square into 5 तो आप यहाँ देख रहे होंगे 20 square into 5 में ऐसे prime factor है जिनका क्या है denominator 2 and 5 है इसलिए यह क्या होगे terminating तो clear रखिएगा terminating word हमेशा बार-बार आने वाला है देखिए इसी example में कुछ और भी चीज़े लिखा है since the denominator of each has no prime factor other than 2, 5 मनलब 2 और 5 के अलाबा अगर कोई और prime factor आ जाए जैसे 2, 3 आ जाए 1 by 2, 3 मतलब 1 by 6 आ जाए तो ऐसे prime factor क्या होंगे terminating नहीं होंगे clear है चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ और भी questions और भी topic पर discuss देखिए मैंने next question लिया है आपके सामने इस question में without actual division find which are the following rational number are terminating decimal question बहुत अच्छा है देखिए हमें actual division तो करना नहीं है तो question में कर रहा है कि without actual division अगर आपको side में करना कर सकते हैं लेकिन उसमें समय काफी लगेगा तो question उसी सबसे आपसे पूछ भी रहा है कि without actual division find following rational number आपको दिया हुआ है आपको बताना है कि terminating है कि recurring है या terminating नहीं है तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था जैसे पहला question 5 by 32 है तो 32 को जब open करेंगे 2 के power क्या आएगा 5 आएगा जब 2 के power 5 आएगा तो आप देख रहा होंगे 32 has no prime factor other than 2 means 32 के बाद no prime factor other than 2 2 के अलावा और कोई prime factor नहीं है 2 या 5 च्योंकि 2 को हम क्या लिख सकते है 2 के साथ हम 5 into 0 भी लिख सकते है 5 power 0 तो इसलिए ये terminating है फिर से समझ लीजे मैं आपको बात समझा रहा हूँ 32 को लिख सकते है 2 के power 5 denominator को और फिर 32 has no prime factor other than 2 32 का और कोई prime factor नहीं है 2 के अलावा तो इसलिए क्या होगा terminating एक question और है देखिए उसी में 11 by 24 उसको open किए denominator को 2 cube into 3 आया तो 24 has prime factor 3 देख रहे है other than 2 and 5 तो ये क्या होगा देखते ही आपका सकते है denominator open कर दे non-terminating फिर समझे अगर 2 cube के साथ 5 आता तो terminating होता लेकिन यहां 3 आ गया है तो 3 आने की वज़े से ये क्या हो गया ये not terminating हो गया है एक question और है देखिए उसी में 80 है 80 को हम open करें 2 power 4 into 5 तो आप देख रहे हैं 2 और 5 है prime factor में इसलिए क्या होगा terminating I hope कि आप समझ पा रहे होंगे इस तरह की question बहुत तीजी है चलिए अब इसी साथ हम recurring decimal पर आपको और information दे दे recurring क्या होता है जो मैंने बताया था आपको repeating recurring का मतलब यहां देखिए word लिखा हुआ है recurring means repeating decimal जो repeat करें जैसे 2 by 3 है तो point अगर 2 by 3 में 3 से divide करेंगे 2 को to point 6666 and so on चलेगा point 666 and so on पर हम लिख सकते है point 6 bar क्या लिख सकते है point 6 bar इसी तरह 3 by 11 है अब देखिए इन सब के denominator में ध्यान दीजे 2 और 5 either 2, either 5 either 2 and 5 including 2 and 5 ऐसा कोई prime factor नहीं है इसलिए terminating तो होंगे नहीं clear है अब 2 by 3, 3 by 11 अगर उनको open करें point 27 point 272727 ऐसे आता जायागा मिलेगा हम उसको लिख सकते है point 27 bar तो यही definition पे भी discuss किया गया है definition क्या है देखिए ध्यान से definition लिखा है a decimal in which digit are the set of digit repeats periodically is called repeating or recurring मतलब ऐसे decimal जिन में digit या set of digit क्या करें repeat कर जाए जैसा कि आप देख रहे होंगे और उनको जो repeating होगे उनी को हम किस से denote करते है इस symbol को हम लिखते है bar क्या बोलते है bar clear है तो बहुत easy है यह topic आप I hope कि आपको आज का lecture पसंद आया हो मैंने आज discuss किया किन के किन के बारे में आज मैंने discuss किया repeating और non repeating पर means terminating and terminating and recurring पर और भी कुछ problem आप अपने book से या exercise से या net से निकाल करके solve करिए आज के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे channel को like, subscribe और share करना न भूले Thank you